Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great and also welcome to अभ्यास 2.0 जो कि हरियाणा सिविल सर्विसेज के लिए हमने शुरू किया है फॉर 2024, जिसमें कि आज सी सेट के सेशन में रीजनिंग का जो कि थर्ड सेशन है, इसमें आज हम डिस्कस करेंगे Inequalities टॉपिक, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की बात करें तो उसमें चार से लेके पाँच क्वेश्चन उसमें आए हुए थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको यूजुअली देखने को मिल जाते हैं। और इसी के साथ में जो हमने प्रीवियस जो वीडियोस दो अपलोड हुई हैं रीजनिंग की, उनको भी आप गो थ्रू कर सकते हैं, जिसमें कि हमने सीटिंग अरेंजमेंट को डिस्कस किया है, उसके वेरियस टाइप को डिस्कस किया है जो भी एग्जाम में आए हुए थे, और सेकंड हमने उसके नेक्स्ट वीडियो में पजल्स को डिस्कस किया है, ठीक है। तो सेशन को शुरू करते हैं। देखिए आज का जो सेशन है आपका थर्ड सेशन जो कि Inequalities का है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि HCS का जो प्रीलिम्स फास्ट ट्रैक बैच है, आप इसको अवेल कर सकते हैं, जो कि आपका एक लाइव बैच रहेगा। इसको आप अवेल कर सकते हैं फॉर थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। अगर हम प्रीवियस ईयर सिलेक्शंस की बात करें फ्रॉम abhimanu IAS, जो कि नंबर वन इंस्टीट्यूट है फॉर HCS prepration, इसमें हमारी फोर्टी वन प्लस सिलेक्शंस हुई हैं इन ट्वेंटी ट्वेंटी वन एंड ट्वेंटी ट्वेंटी टू में ट्वेंटी सेवन प्लस सिलेक्शंस हुई हैं, ठीक है। तो आप इसको अवेल कर सकते हैं और ये ऑफर जो वैलिड है जब तक हमारा बैच जो है स्टार्ट नहीं होता। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हो रही हैं। इसमें आपको offline classes, online classes, C SET classes, PDF and notes, ठीक है, और साथ ही साथ आपको टेस्ट सीरीज एंड मेंटरशिप, ये सारी चीज़ें अवेलेबल हो रही हैं, ठीक है। तो आप जो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको Inequalities के बारे में बताना चाहता हूँ। Inequalities होती क्या है। देखिए क्वेश्चन आपका इजी वे में हो जाएगा, इजीली आप कर सकते हैं जब तक आपको बेसिक चीज़ें पता नहीं पता हो, होंगी, ठीक है, उनको आपने अप्लाई किया होगा। बट अगर आपने इसको पहले नहीं किया तो आपको चीज़ों को समझना पड़ेगा। देखिए ये तीन साइन रहते हैं मेजरली, एक ग्रेटर देन, लेस देन और इक्वल, ठीक है। मेजर यही साइन है। इनके कॉम्बिनेशन में जो आगे साइन रहते हैं उनको जो है उनका इसमें इंक्लूजन होता है। जैसे कि इन दोनों साइन को देखा तो बच्चे क्या होता है इसमें कंफ्यूज होते हैं, जो भी एस्पिरेंट्स हैं उनका कंफ्यूजन रहता है कि ये इनमें से ग्रेटर साइन कौन सा है, लेस साइन कौन सा है, किस तरह से इसको रीड करना है। तो इस तरह से रहेगा। देखिए ये जो साइन है जिस तरफ ये ओपन है वो वैल्यू क्या रहेगी, ग्रेटर, और जिस तरफ ये क्लोज्ड है वो वैल्यू रहेगी लेसर, ठीक है। तो इसमें देखिए इनके कॉम्बिनेशन में भी आएंगे, आपको साइन देखने को मिलेंगे। जैसे कि ये पहला और तीसरा, मतलब ग्रेटर देन और लेस देन, इन दोनों का, सॉरी ग्रेटर देन और इक्वल, इन दोनों का अगर कॉम्बिनेशन कर दें तो वो क्या बनेगा, ग्रेटर देन और इक्वल। देखिए फुल फॉर्म में अगर इसको पढ़ना है तो वो क्या बनेगा, आइदर ग्रेटर देन और इक्वल, ठीक है, तो दोनों में से एक बनेगा। मान लीजिए कि m और n के बीच में ये साइन है, तो ये क्या बताएगा, m या तो ग्रेटर होगा n से या फिर m होगा इक्वल n के, दोनों में से एक आएगा। सिमिलरली आपको ये साइन भी देखने को मिलेगा जो कि इस लेस और इक्वल का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन, इसका मीनिंग है ये बनेगा या तो लेस होगा या फिर इक्वल। अपने कन्वीनियंस के लिए हम क्या करेंगे, इसको बोल देंगे ग्रेटर देन और इक्वल, इसको बोल देंगे लेस देन और इक्वल, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए हम P और Q के बीच में इस साइन को ले लेते हैं, तो उसका मीनिंग होगा या तो P होगा इसमें लेस Q से या फिर P होगा इक्वल Q के, ठीक है। दोनों में से एक होगा, बट डेफिनेटली ये जो डेफिनेट साइन नहीं होते, डेफिनेट साइन सिर्फ यही तीन रहेंगे, जिसमें कि पहला है ग्रेटर, सेकंड है लेस और तीसरा है इक्वल, ठीक है। अगर हम पावर की बात करें, इनकी स्ट्रेंथ की बात करें, तो सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है इनमें, सबसे ज़्यादा पावरफुल ये है। उसके बाद जो है सेकंड लेवल पे जो पावरफुल है वो साइन बनते हैं ग्रेटर देन और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू, ठीक है। और तीसरे नंबर पे कौन सा रहता है, वो रहता है इक्वल, ठीक है, जो कि ऑलमोस्ट न्यूट्रल साइन है, इसको हम न्यूट्रल साइन बोलते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा पावर जो है इनमें इस जो है स्ट्रेंथ में, सॉरी साइंस में रहती है। अब ये था आपका बेसिक। अब इसके रिगार्डिंग आपको क्वेश्चन जो बनते हैं, क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट कैसे करना है, उनको उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है यहाँ पे कि अगर मान लीजिए ए इक्वल है बी के और बी इक्वल है सी के, तो उस केस में ए से सी का रिलेशन क्या बनेगा। आपको क्या करना है इसमें, आपको इसमें जो इक्वल साइन है उसको ऑलमोस्ट इग्नोर करना है, क्योंकि ए बरा ए बराबर है बी के और बी बराबर है सी के, तो तीनों बराबर होंगे, इसका मीनिंग ए और सी बराबर है। सेकंड, अगर हम देखें ए ग्रेटर है बी से और B is equal to C, तो इस केस में क्या बनेगा, देखिए ए ग्रेटर है बी से और बी और सी बराबर है, इसका मीनिंग है A is also greater than C, तो इस केस में ग्रेटर साइन आएगा, ठीक है। या अगर हम रिवर्स ऑर्डर में देखें, सी बराबर है बी के, C is equal to B, B is less than A, तो उसका मीनिंग है C is also less than A, तो इस साइन को आप उल्टा लिख सकते हैं, इसको इस तरह से भी लिखा जा सकता है कि C is less than A, ठीक है। दोनों तरफ से हम इसको पढ़ सकते हैं। आपने क्या करना है, इस तरह से इसको आ, जो है एक बार प्रैक्टिस करना है कि दोनों तरफ से साइन को, तो दोनों तरफ से इक्वेशन को आप रीड कर पाओ, ओके। थर्ड देखिए, जैसे कि मान लीजिए अगर आपको कॉमन साइन देखने को मिले, जैसे कि A greater than B, B greater than C, तो इस केस में देखिए ए बड़ा है बी से, बी बड़ा है सी से, तो आप बता सकते हैं कि इसमें A is also greater than C, तो A is greater than C. या हम सी की तरफ से देखें तो C is less than B, B is less than A, तो इस केस में क्या बन रहा है, C is less than A, ठीक है। तो ये दोनों तरफ से आप साइन को पढ़ सकते हैं, ओके। अगर मान लीजिए इसमें कॉम्बिनेशन में साइन आ, या जैसे ग्रेटर देन और इक्वल साइन को ले लेते हैं कि A is greater than और equal to B, B is greater than और इक्वल टू सी, तो इस केस में क्या बनेगा, A is greater than और इक्वल टू सी। देखिए कॉमन साइन देखना है, इसमें भी कॉमन साइन क्या था, ग्रेटर। सी की तरफ से देखें तो कॉमन साइन क्या बन रहा है, लेस, और इसकी तरफ से देखें ए की तरफ से तो ग्रेटर देन और इक्वल, और सी की तरफ से देखें तो C is less than और इक्वल टू, दोनों तरफ से इसको रीड किया जा सकता है, ठीक है। I hope आपको ये समझ आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट इसमें देखते हैं, अगर मान लो आपको कॉम्बिनेशन में साइन आ जाए, जैसे कि A greater than B greater than और equal to B greater than C। चलिए यहाँ पे हम सिंपली इसको ग्रेटर साइन को ही लेते हैं, B is greater than C। तो इसके केस में ए और सी का रिलेशन क्या बनेगा। अब देखिए क्योंकि यहाँ पे आपको दो साइन मिल रहे हैं, इसका मीनिंग है ए या तो ग्रेटर होगा बी से या फिर ए इक्वल होगा बी के, दोनों में से एक आएगा। अब बी का रिलेशन सी से तो क्लियर है ना, बी का रिलेशन सी से क्या बनेगा, ग्रेटर, और इसमें भी बी का रिलेशन सी से। अगर हम दोनों ही इसमें देखें, पहले जो हमारा अरेंजमेंट बन रहा है और दूसरा अरेंजमेंट बन रहा है, तो इसमें क्या बनेगा, ए का रिलेशन सी से बनेगा, इसमें A is greater than C, A is greater than C, similarly A is also greater than C, दोनों ही इसमें बन रहा है, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे ध्यान रखना है। देखिए ऐसा तो नहीं कि हम हर बार इनको साइंस को ओपन करेंगे या इसको इलेबोरेट करेंगे, ठीक है। हमने क्या करना है, जैसे यहाँ पे क्या आ रहा है, इन इसमें आ रहे हैं दो साइन, एक है ग्रेटर एक है इक्वल, इसमें है ग्रेटर। तो इन अगर हम इसमें देखें, इन दोनों में देखें तो हमारा जो है कॉमन साइन कौन सा बना, कॉमन बन रहा है इसमें greater sign, that is A is greater than C, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम मैं एक जो है एक इक्वेशन लिखता हूँ, P greater than Q greater than और equal to R equal to S greater than और इक्वल टू टी। मान लीजिए जैसे ये इक्वेशन है, तो इस केस में क्या बन रहा है, P का रिलेशन अगर हम R से देखना चाहते हैं, देखिए P का रिलेशन T से, इस साइन को इक्वल को इग्नोर कर देंगे, P का रिलेशन T से देखेंगे तो क्या कॉमन आ रहा है, ग्रेटर, ठीक है। तो P is greater than T। Similarly Q का रिलेशन अगर T से देखना चाहते हैं तो इसको इक्वल को इग्नोर कर दो, क्या आ रहा है, ग्रेटर देन और इक्वल, ग्रेटर देन और इक्वल, तो क्या आएगा, Q is greater than greater than और इक्वल टू टी। सिमिलरली अगर मैं आर का रिलेशन टी से देखना चाहूँ तो आर और एस बराबर है, एस ग्रेटर देन और इक्वल टी है, तो आर भी ग्रेटर देन और इक्वल टू टी बनेगा, ठीक है। टी की तरफ से भी इस साइन को देखा जा सकता है कि टी क्या बनेगा, T is less than P। I hope आपको ये समझ आ चुका होगा। और आपने ध्यान रखना है कि जब भी ऑपोजिट साइंस बने तो ऑपोजिट साइंस के बीच में क्या आएगा, इसके केस में बनता है अननोन रिलेशन, ठीक है, अननोन रिलेशन या आप बोल के चलो उसमें इनडेफिनेट रिलेशन। डेफिनेट रिलेशन इनमें बन रहा है, इनडेफिनेट रिलेशन उनमें बनेगा जिसमें कि हम रिलेशन को बता नहीं सकते, ठीक है। तो ये थी बेसिक चीज़ें जिनको हमने इसमें डिस्कस किया। अब मैं क्वेश्चन के थ्रू आपको बताऊंगा और एक इसमें रहता है आइदर और केस, उसको भी मैं बताऊंगा। आइदर और किस किस में बनता है? आइदर और या तो आपको इन साइंस में देखने को मिलेगा, या आपके पास अगर मान लीजिए A greater than B less than C, जब आपके पास इनडेफिनेट रिलेशन बनेगा, जो कि मैं ऑपोजिट साइन आपको बता रहा था इस तरह से कि एक ग्रेटर बन जाए एक लेस बन जाए, या दोनों ही इस तरह से बन जाए ग्रेटर देन और इक्वल टू लेस देन और इक्वल टू, ठीक है, या दोनों ही केसेस में क्या बने, एक में ग्रेटर बने सिंपल, दूसरे में लेस देन और इक्वल बन जाए, ठीक है, बीच का एलिमेंट दोनों से ही बड़ा हो या दोनों से ही छोटा हो, ठीक है, तो उस केस में क्या बनेगा, पहला और तीसरा एलिमेंट इनका रिलेशन हम नहीं बता सकते। चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे गिवन है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे गिवन है कि स्टेटमेंट है, हमें बताना है कि कौन सा इसमें से कंक्लूजन ट्रू है। ये स्टेटमेंट दी गई है, इसमें तीन पार्ट हैं। अगर हम इसको कंबाइन करना चाहते हैं तो कंबाइन भी कर सकते हैं और बिना कंबाइन किए भी हम क्वेश्चन को कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे गिवन है कि O ग्रेटर देन S, और S का रिलेशन देखिए यहाँ पे किससे है, S is less than और इक्वल टू D। देखिए यहाँ पे S का रिलेशन D से और D का रिलेशन C से चेक करिए तो इसमें देखिए D की तरफ से अगर हम रीड करें तो D की तरफ जो साइन ओपन है इसका मीनिंग है D is greater than C, ठीक है, तो D is greater than C बन रहा है। अगर हम इसमें बताना चाहें O का रिलेशन D से या O का रिलेशन C से तो हम नहीं बता पाएंगे। इसका मीनिंग पहला तो हमारा गलत है। सेकंड देखिए S का रिलेशन D से, S का रिलेशन अगर हम D तक बताना चाहें तो S से D तक, S से C तक हम नहीं बता पाएंगे। सॉरी यहाँ पे जो गिवन है S का रिलेशन D से ऑलरेडी गिवन है, ठीक है, अगर रिलेशन गिवन है तो ये क्या बनेगा, या तो S बनेगा D से लेस या फिर S बनेगा इक्वल D के, तो दोनों में से एक आना चाहिए, बट डेफिनेट हमें नहीं पता। जब डेफिनेट नहीं पता तो उसके केस में क्या होगा, अगर सिंगल में इसको रिप्रेजेंट करना हो तो सिंगल में इसको रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता। इसका मतलब है ना तो ये पहला फॉलो कर रहा है ना ही दूसरा, इसका मीनिंग है कि neither one nor two is following, ठीक है, ऑप्शन डी इसका आंसर बनेगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ चुका होगा। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है, प्रीवियस ईयर जो 2023 में सी सेट हुआ था उससे रिलेटेड इससे लिया गया क्वेश्चन। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, इसमें गिवन है कि जी इक्वल टू सी और सी का रिलेशन डी से। अगर आप इसको कंबाइन करना चाहते हो तो कंबाइन भी कर सकते हैं और बिना कंबाइन भी क्वेश्चन किया जा सकता है। पहले मैं आपको कंबाइन करके बताता हूँ, फिर इसको बिना कंबाइन किए भी हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे।
G equal to C, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको C इधर मिल रहा है, C का रिलेशन D से क्या बन रहा है, C is greater than और इक्वल टू D, ठीक है। अगर मैं G का रिलेशन D से बताना चाहूँगा तो वो बता सकते हैं। सिमिलरली G का रिलेशन P से भी बन रहा है, तो G का रिलेशन P से क्या बन रहा है, G की तरफ देखिए क्या साइन है, G की तरफ जो है लेस साइन है, मतलब साइन को क्लोज किया गया तो G is less than और इक्वल टू P। अब सबसे पहले देखिए कंक्लूजन, कंक्लूजन गिवन है कि D is greater than और इक्वल टू G। D का रिलेशन जो है क्या बन रहा है G से, G D की तरफ देखिए क्लोज साइन है, क्लोज साइन है और उस वजह से क्या बनेगा, ये बनेगा लेस साइन, तो ये D का रिलेशन G से बना है, D is less than और इक्वल टू G, ठीक है। बट यहाँ पे क्या बना है, इसका ऑपोजिट, ये गलत बनेगा। सेकंड देखिए C का रिलेशन P से, तो C का रिलेशन अगर हम P से पता करना चाहें तो देखिए G is less than और equal to P, similarly C is also less than और इक्वल टू P, ये बनेगा C is less than और इक्वल टू P, but इस केस में ये क्या बन रहा है, ये ग्रेटर बताए, इसलिए ये भी गलत, तो दोनों के दोनों गलत बन रहे हैं। इसका मीनिंग है ऑप्शन डी आएगी, neither one nor two is following, ठीक है। अब देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसको बिना जो है लिखे भी किया जा सकता है, बिना पेन पेपर यूज़ किए, तो कैसे बनेगा देखिए डी का रिलेशन हमें कहाँ तक पहुँचना है, डी से जी तक पहुँचना है, तो डी से पहले देखिए यहाँ पे सी का रिलेशन है, D is less than और equal to C, D is less than और इक्वल टू सी, और सी का रिलेशन जी से क्या है, इक्वल, तो C is equal to G। हमने क्या करना है, ऐसे लिखना नहीं है वहाँ पे, हमने ऐसे प्रैक्टिस करनी है कि D जो है लेस देन और इक्वल टू सी के, C और G बराबर है, इसका मीनिंग है D is also less than और इक्वल टू जी, ठीक है, जो कि हमारा यहाँ पे भी रिलेशन बना था और इसमें भी बन रहा है, ठीक है। बट यहाँ पे क्या गिवन है, D is greater than और इक्वल टू जी, इसलिए ये गलत है, ठीक है। I hope आपको ये समझ आ चुका होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है, इस क्वेश्चन में गिवन है कि ए, हमें इसमें भी क्या बताना है, इसमें बताना है कि कौन सा ट्रू है, ठीक है। क्वेश्चन की जो स्टेटमेंट है, ऊपर जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है, जो डायरेक्शन दी जाती है, हमेशा उसको रीड करना है, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है कई बार आपको इनकरेक्ट कंक्लूजन भी पूछा जा सकता है, ओके। तो जैसे कि इसमें क्वेश्चन में गिवन है कि y का रिलेशन j से, तो y का रिलेशन j से हम चेक करेंगे, क्योंकि जैसे हमने पीछे जो क्वेश्चन किए उनको मैंने यहाँ पे उतार के किया था, अब हम इसको बिना पेन पेपर के करेंगे। तो y का रिलेशन j से क्या गिवन है, y is greater than j, y यहाँ पे है और j इन दो जगह पे है। Y से मुझे कहाँ तक जाना पड़ेगा, y से जाना पड़ेगा c तक, y और c बराबर है, और c का रिलेशन j से क्या है, c is less than j, इसका मीनिंग है कि इसकी जगह हम y को रखेंगे तो वो भी सेम रिलेशन में आएगा, y is less than j या j is greater than y। तो ये तो यहाँ पे उल्टा दिया गया है ना, देखिए अगर इसको मैं दूसरी तरफ से लिखूंगा तो क्या आएगा, y की तरफ जैसे पहले से ही लेस साइन है तो हम उसको लेस ही साइन रखेंगे, तो y is less than j, जो कि यहाँ पे गलत बन रहा है, ये कंक्लूजन आपका गलत है। सेकंड कंक्लूजन देखते हैं, ए का रिलेशन वाई से, तो ए का रिलेशन वाई से चेक करेंगे तो पहले हमें ए से जे तक जाना पड़ेगा और जे से जे का रिलेशन सी तक है और सी और वाई दोनों बराबर है, तो ए इज ग्रेटर देन और इक्वल टू जे। और देखिए अगर मैं इसमें अरेंजमेंट की फॉर्म में लिखूंगा तो A is greater than और इक्वल टू जे और J is greater than C और सी और वाई बराबर है, इसकी जगह मतलब वाई आ जाएगा, ठीक है। तो क्या बनना है इसमें, कॉमन क्या बना है, ओनली ग्रेटर, तो क्या बनेगा ये सेकंड जो होगा इसका सही बनेगा, that is only second conclusion is following, ठीक है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया आपका। अब हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, जिस इस क्वेश्चन में भी आपको क्या पूछा गया है, यहाँ पे सिमिलर क्वेश्चन है, हमें बताना है कौन सा इसमें से ट्रू है, ठीक है। कंक्लूजन में भी आपको पता चल रहा है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे कंक्लूजन में गिवन है कि पी का रिलेशन जी से, तो पी से जी तक आने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक ही जो अरेंजमेंट है इसी में से देख लेते हैं। पी का रिलेशन जी से हम चेक करेंगे तो P is greater than G, ये बन रहा है। देखिए इक्वल को इग्नोर कर दो, ग्रेटर यहाँ पे ग्रेटर और इक्वल है, तो क्या कॉमन आ रहा है, ग्रेटर, तो P is greater than G, पहला सही है। सेकंड को अगर हम देखेंगे जी का रिलेशन जे से, तो जी का रिलेशन जे से क्या बन रहा है, जी की तरफ से देखिए जे के लिए क्या रिलेशन बन रहा है, G is less than J, ठीक है। जी का जो रिलेशन यहाँ पे बन रहा है वो बन रहा है लेस, क्योंकि यहाँ पे क्या है जो इक्वल है इसको हम इग्नोर कर देंगे, बी और जे बराबर है, G is less than J. Second इसमें सही है, मतलब दोनों के दोनों सही, तो बोथ वाली जो ऑप्शन हमारा इसमें आंसर बनेगा, ठीक है। I hope ये आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। इस तरह से कलेक्टेड फॉर्म में भी आपको मिल सकती है इक्वेशन, या आपको सेपरेट की हुई इक्वेशन भी मिल सकती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये क्वेश्चन भी उसी तरह का है, इस ये भी छोटा ही क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं है। इस क्वेश्चन में गिवन है कि एफ का रिलेशन बी से, अब देखिए एफ यहाँ पे है और बी यहाँ पे, इनमें कॉमन क्या आ रहा है। अगर हम इसको इक्वल को देखें तो इसको इक्वल को तो इग्नोर कर देंगे क्योंकि एफ और ई बराबर है। अगर ई ग्रेटर है डी से तो एफ भी ग्रेटर बनेगा डी से। सिमिलरली यहाँ पे देखिए ग्रेटर, इनकी तरफ से देखिए ओपन है ना साइन, ओपन ओपन ओपन, मतलब ग्रेटर साइन, तो F is greater than B, तो पहला इसमें सही बनेगा। सेकंड देखिए डी का रिलेशन ए से क्या बन रहा है, डी से ए का रिलेशन, क्योंकि इसमें ऑपोजिट साइन आ गए, ऑपोजिट साइन होने की वजह से हम रिलेशन को नहीं बता पाएंगे, तो क्या आएगा, डी का रिलेशन ए से गलत होगा। That is इसमें सिर्फ पहला ही सही है, तो इसमें क्या आएगा, ओनली ए इज फॉलोइंग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये आपको कुछ पार्ट्स में क्वेश्चन दिया गया है, इसमें इक्वेशन जो है तीन इक्वेशन है। देखिए इसको अगर मैं कंबाइन करना चाहूँ तो कंबाइन भी किया जा सकता है, बट क्या होता है कंबाइन करने से आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा, टाइम आपको लगेगा उसमें। तो जो हमें रिक्वायर्ड है यहाँ पे उसको देखेंगे। सबसे पहले मैं आपको कंबाइंड फॉर्म में बताता हूँ, उसके बाद जो रिक्वायर्ड है उसको हम देखेंगे। जैसे कि यहाँ पे पहली इक्वेशन है H greater than O equal to U greater than और equal to B Less than L equal to P, ठीक है। सिमिलरली अब देखिए यहाँ पे कॉमन क्या है, कॉमन है B, तो B से हमें रिलेशन देखना है। B का रिलेशन S से क्या बन रहा है, B is greater than और equal to S, S is greater than K। ऐसे इसको कंबाइन किया जा सकता है। जब लेफ्ट साइड और राइट साइड ऑक्यूपाइड है तो आप ऊपर और नीचे इसको बना सकते हैं। सिमिलरली जो B है, B किसके इक्वल है, N के, और N किसके बड़ा है, N is greater than D, ऐसे इसको बनाया जा सकता है, ठीक है। ये हमारा रिलेशन बन गया, ये इक्वेशन को मैंने कंबाइन कर दिया। अब पहला इसमें देखिए K का रिलेशन L से, K का रिलेशन L से देखेंगे तो K is less than S, S is less than और इक्वल टू B, तो दोनों में कॉमन क्या है, लेस। अब इसमें L इधर है बिल्कुल साथ में, तो देखिए लेस लेस और लेस, कॉमन क्या चल रहा है, लेस, तो K is less than L, ये बन रहा है इसमें relation K is less than L, but यहाँ पे क्या है, इसमें भी सेम है, तो उसका मीनिंग है पहला सही, ठीक है, पहला हमारा सही है। सेकंड पे चलते हैं, बोला गया यहाँ पे h is greater than और इक्वल टू k, h का रिलेशन ग्रेटर देन और इक्वल टू k है क्या k से, तो h का रिलेशन अगर हम b तक देखें तो उसमें h is greater than और इक्वल टू b है। B का रिलेशन s से देखें तो यहाँ पे भी हमें ग्रेटर देन और इक्वल मिल रहा है, इसका मीनिंग है कि h is greater than और equal to s, but s का रिलेशन अगर हम k से देखेंगे तो वो क्या बन रहा है, वो बन रहा है ओनली ग्रेटर। इसका मीनिंग है कि ये सेकंड हमारा गलत बनेगा, ठीक है। क्या हम इसको बिना कंबाइन किए हुए भी कर सकते हैं? तो देखिए यहाँ पे पहला रिलेशन है, यहाँ पे k का रिलेशन L से, तो K से कौन सा एलिमेंट जुड़ा है, K से जुड़ा है S और S से जुड़ा है B, क्योंकि B से ही आगे कौन जुड़ा है एलिमेंट, L। तो K is less than B, B is less than L, meaning K is also less than L। तो पहला हमारा जो है आ, अरे जो कंक्लूजन है वो सही है। सेकंड कंक्लूजन को देखिए, H का रिलेशन K से, तो H से हमें कहाँ तक जाना पड़ेगा, पहले H से B तक और B से फिर K तक। देखिए H is greater than और इक्वल टू B, जो कि हमारे पास ये पार्ट बन रहा है H, आ, इस तरह से H is greater than और इक्वल टू B, और B का रिलेशन S से या B का रिलेशन S से देखिए ग्रेटर देन और इक्वल, जो उसको मैंने कंबाइन करके इस तरह से बनाया था H is greater than और इक्वल टू S, और S का रिलेशन K से क्या बन रहा है, ओनली ग्रेटर, इस वजह से आपका ग्रेटर देन और इक्वल नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन सी बना, ठीक है। तो ट्राई करें कि आप बिना पेन पेपर के इसको करें, अगर पेन पेपर यूज़ करना भी है तो आप इस तरह से इसको कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये क्वेश्चन भी इसी तरह का है और इस क्वेश्चन में गिवन है यहाँ पे कि W का रिलेशन R से, तो W का रिलेशन R से किस तरह से बन रहा है, W हमारे पास ये है और R हमारे पास यहाँ पे है, तो हमें चेक करना है कि W से कौन सा एलिमेंट जुड़ा है। तो देखिए R से P जुड़ा है और P का रिलेशन अगर हम देखेंगे तो किससे है, P का रिलेशन X से है और X यहाँ पे जो है एलिमेंट है। तो या W का यहाँ पे इसमें रिलेशन देख सकते हैं, W का रिलेशन R से, ये तो डायरेक्ट ही है, ठीक है, हमने यहाँ पे ध्यान दिया था बट जबकि यहाँ पे हमें डायरेक्ट मिल रहा है। तो W is greater than R, यहाँ पे हमारे पास ये बन रहा है जो कि डायरेक्ट है सामने उसी इक्वेशन में गिवन है। ओ का रिलेशन आर से चेक करना है, तो ओ कहाँ पे है, ओ है इस इक्वेशन में और आर है दूसरी इक्वेशन में। सिर्फ इन्हीं दो इक्वेशन का यूज होगा और इसको किया जा सकता है। ओ से पहले पी तक जाएंगे, O is greater than P, ठीक है, ऐसे आपने दिमाग में रखा आपने। पी का रिलेशन आर से क्या, पी और आर दोनों बराबर है, that is O is also greater than R. तो क्या बनेगा इसमें, ये सेकंड जो कि हमारे पास कंक्लूजन भी वही है कि O is greater than R, तो ये दोनों के दोनों सही आ रहे हैं। इसका मीनिंग है कि both one and two are following, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में गिवन है कि W का रिलेशन जो है J से बताना है, ठीक है। सबसे पहले देखिए W कहाँ पे, W है इधर, J तक जाना है तो J यहाँ पे है। अब इनसे कौन कौन से एलिमेंट जुड़े हैं, देखिए W से पहले G तक जाना पड़ेगा, G से फिर हमें जाना पड़ेगा G से, देखिए W is less than G, और G का रिलेशन अगर हम देखें तो G का रिलेशन हमें पता करना है E से, G का रिलेशन हमें किससे पता करना है, F से, और F का रिलेशन किससे है, G से, डायरेक्टली जुड़ा है, ठीक है। तो W is less than G, G की तरफ से देखिए F तक का क्या रिलेशन है, G is, देखिए less less less, G is less than F, और F की तरफ क्या है, यहाँ पे ओपन साइन आ गया, मतलब F is greater than J। इसका मीनिंग है कि W से J का रिलेशन हम नहीं बता सकते। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है क्योंकि आपको एक आइदर और कंडीशन भी आती है। आइदर और कंडीशन जो होगी वो किस तरह से आप करेंगे, देखिए W जो होगा J से क्या हो सकता है, W J से ग्रेटर हो सकता है, ठीक है, या W J से लेस भी हो सकता है, ठीक है, या फिर W J के, सॉरी यहाँ पे J आएगा, W J के इक्वल भी हो सकता है, ठीक है। अब क्योंकि हमें इसका रिलेशन नहीं पता तो अब क्या आएगा, ये तीनों पॉसिबिलिटीज बनी, तीन पॉसिबिलिटीज बनती हैं। ये तीन पॉसिबिलिटीज जो होंगी अगर आपको मिलेंगी दो ऑप्शन में, ठीक है, तीन पॉसिबिलिटी अगर हमें दो कंक्लूजन में फिट हुई मिलेंगी, वो कैसे मिलेंगी वो देखिए। देखिए पहले अगर मान लीजिए जैसे कि इनमें से हमें क्या मिल रहा है, W is less than J। दूसरी क्वेश्चन को देखें, दूसरा कंक्लूजन है, उसके अगर मैं इस तरफ से अगर इसको लिखना चाहूँ तो वो बनेगा W is greater than और इक्वल टू J। तो क्या बन रहा है इसमें, एक में लेस आ गया, जैसे कि सेकंड में लेस है, तो बाकी जो दूसरी जो कंक्लूजन बनेगा इन दोनों का कॉम्बिनेशन बनेगा, वो बनेगा W is less than J और दूसरा बनेगा W is greater than और इक्वल टू J, ठीक है। अब हमें ध्यान रखना है कि किस तरह से इसको क्वेश्चन को करना है। देखिए यूजुअली क्या होता है, आपको ऐसे क्वेश्चन दिया जाएगा, कंक्लूजन दिए जाएंगे, उसमें आपने देखना है कि एलिमेंट सेम है और इनमें जो रिलेशन है वो अननोन रिलेशन बन रहा है, या आप बोल लो उसको कि इसमें हम डिफाइन नहीं कर पाएंगे, अनडिफाइंड रिलेशन बन रहा है। जब अनडिफाइंड रिलेशन है उसको डिफाइन कैसे किया जा सकता है तीन पॉसिबिलिटी में, तो हमने क्या करना है, सिंपली याद रखना है कि जब रिलेशन अननोन हो और उस केस में जो एलिमेंट्स है वो सेम है, ठीक है, जिसमें कि तीन पॉसिबिलिटीज फिट हो रही हैं, इसका मीनिंग है या तो ये पहला बनेगा सही या फिर दूसरा, मतलब आइदर और इसमें बनेगा, ठीक है। देखिए इसमें एक जो है यहाँ पे बना W is less than J, but इसमें ये दोनों का कॉम्बिनेशन बन रहा है, ठीक है, तो W is greater than और इक्वल टू J। इसका सेकंड केस भी बन सकता है, इसका तो हमारा आंसर बनेगा आइदर वन और टू, पर देखिए सेकंड केस भी इसका बन सकता है। मान लीजिए जैसे पहले केस में बना, पहला कंक्लूजन मिल रहा है आपको W is greater than J, तो सेकंड क्या बनेगा, सेकंड आपका बनेगा इन दोनों का combination, that is W is less than और इक्वल टू J, ठीक है, ये सेकंड इसका बनेगा, ठीक है। ये दूसरा केस है। तीसरा केस भी बन सकता है, तो तीसरे केस में क्या बनेगा, मान लीजिए पहला जो है आपका कंक्लूजन बना W इक्वल टू J, ठीक है, तो दूसरा क्या बनेगा, इन दोनों का कॉम्बिनेशन। अब आपने याद रखना है कि ये भी आपके पास एक जो है साइन होता है जो कि इंडेफिनिट साइन है, नॉट इक्वल टू, इक्वल नहीं है, तो क्या होगा, या तो ग्रेटर या फिर लेस, ग्रेटर या लेस। तो अगर आपको पहले में ये मिला तो दूसरे में आपको जरूर ये मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या बनेगा आपका, आइदर और में बनेगा, या तो ये केस में होगा या फिर ये या फिर ये, ठीक है। सिंपली याद रखना कि तीन पॉसिबिलिटीज दो कंक्लूजन में फिट होने चाहिए, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस, आई होप आपको समझ आ चुके होंगे। एक बार आपने गो थ्रू करना है इन सभी को, ठीक है। And that is all for now. तो प्लीज, तो जाने से मैं आप जाने से पहले आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। That is all for now, thank you so much.